92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं यादों का इडियेट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा सीजन 4 कहानिया जिन में आप मिलते हैं खुद से दोस्तों 8 मार्च को महिला दिवस है याने Women's Day इसलिए यादों का इडियेट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा पर ये हफ़ता Women's Special Week है इस अफ़ते हम आपको महिला पात्रों के इर्दगिर्द बुनी कहानिया सुनाएंगे और होली भी आ रही है तो आज आपको सुना रहा हूँ मेरी मंडली की सदस्या विशाली जैन की लिखी कहानी भीगी चुनरिया पिछकारी, अबीर, गुलाल, टेसू का रंग आगन में एक दुकान भर का सामान बिखरा हुआ था आईशा का बस चलता तो इतने ही रंग और लेके चली आती वो तो पापा ने कहके रोक दिया था बेटा, अगले साल की हुली का समान अगले साल खरीदेंगे, इस अलके ले इतना काफी है 21 साल की आईशा रिजवी हिंदुस्तानी तहजीब में बड़ी हुई थी रिजवी घर का आंगन, इद पे सिवईयों की मिठाई चकता दिवाली पे दियों से रोशन होता और हुली में सराबोर होता रंगों में, दोस्तों के साथ गुलती ठंडाई में और आईशा की हसी में, उसकी चहक में, उसके रंगों के इस बेंतहा शौक में या अल्ला आईशा ये कितने रंग लाई है तू अमी कम है न, कहा ता पापा से मैंने स्कूटर पर आगे जगे खाली थी, फिर भी नहीं लेने दिया और कम, पूरा महला इन से होली खेल सकता है मैं आदे स्टोर में रखवा रही हूँ इतना कहके फातिमा रंगों की एक थेली उठाने को ही हुई कि वहां रिजवी साहब आ गए अरे क्या करती हो फातिमा, होली खेल लेने दोसको जो बचे वो रखवा देना आप भी ने सरपचावा रखा है आईशा अब तक अपने पापा के बगल वाली कुरसी पर जम गई थी उसने अम्मी की तरफ अंगूठा दिखाया और पापा का हाथ पकड़के खिल खिला दी रिजवी साहब और फातिमा भी मस्कुरा दिये घर का खुशनमा माहौल देखके आईशा ने अपनी डिमांड के लिए ये सही टाइम समझा पापा वो मैं पूछ रही थी कि नई, आईशा की बात पूरी होती इससे पहले ही फातिमा बोल पड़ी अरे उसकी बात तो पूरी होने दो कोई फाइदा नहीं मैं जानती हूँ नहीं तुकल नूपुर के हाँ होली खेलने नहीं जाएगी अरे अम्मी उसमें प्रॉब्लम क्या है वो कॉलेज में है मेरे साथ आप मिलतो चुकी हो घर भी आ चुकी है देख किसी और दिन चली जाना तो उसके हाँ अगर बहुत मनो तो सब को यहीं बुला ले पर अम्मी मना कर दिया ना एक बार अम्मी की तल्ख आवाज से आईशा का चहरा उतर गया कॉलेज के सारे दोस्त नूपुर के हाँ होली खेलने जा रहे थे नूपुर की सुसाइटी में सब साथ में ही होली खेलते थे पापा के दोस्तों और उनके परिवारों के साथ होली हमेशा बहुत रंगीन होती थी लेकिन आईशा इस बार नए दोस्त, नए रंग देखना चाहती थी नए लोगों से दोस्ती करने का भला खूली से अच्छा माखा और क्या हो सकता था आईशा वहाँ से उठके अपने कमरे में जाने लगी फोन कमरे में रखा था और अब नूपूर को मना तो करना ही पड़ेगा न नूपूर के हम दोनों आपको छोड़ने चलेंगे और दो घंटे में वापस ले लेंगे मनजूर है आईशा के पापा ने कहा आईशा चहक के अपने पापा के गले लग गई मनजूर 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 है रिजवी साहब होली का दिन है और बहुत जिम्मेदार है हमारी आईशा उसके पापा ने कहा काश बाकी दुनिया के लिए भी मैं यही कह पाती फातिमा बस सोच के रह गई थी 92.7 बिग एफम पर आप सुन रहे हैं यादों का इडिट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा सीजन फूर कहानिया जिन में आप मिलते हैं खुद से दोस्तों मैं आपको सुना रहा हूँ अपनी मंडली की सरस्या वरशाली जैन की लिखी विमन्स वीक स्पेशल स्टोरी भीगी चुनरिया इस कहानी में अब तक आपने सुना 21 साल की आईशा रिजवी को हूली का त्योहार बहुत पसंद है आईशा को बहुत कोशिश के बाद अपने कॉलिज की दोस्त नूपुर के हाँ हूली खेलने जाने की अजासत मिल जाती है क्या रंग लाएगी आईशा की जिद सुनते हैं आगे नूपुर की सुसाइटी में पार्किंग लॉट खाली करवा दिया गया था आईशा के पापा और अम्मी गेट तक छोड़के गए थे हूली के लिए खास उसने सफेद रंग का सूट से लवाया था और इतना कहते हुए आईशा ने लाल रंग के गुलाल से नूपुर को रंग दिया कॉलेज के दोस्त आपस का हसी मजाक और हवा में उड़ता अबीर गुलाल त्योहार की खुशियां अपने आप ही बयान कर रहा था कभी आईशा नूपुर के रंग वाले पानी के ड्रम में पठक दिया अब मैडम को शान्ती हो जाएगी आईशा के दोस्त अमन की बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि आईशा ने उसका हाथ पकड़के उसको भी ड्रम में खीच लिया चारों तरफ हसी के ठाहा के गुंज रहे थे ये आईशा की अब तक की सबसे अच्छी होली थी होली की मौज मस्ती में पता ही नहीं चला कि कब दो घंटे भी हो गए गेट पे पापा का इंतजार करती आईशा दोस्तों के साथ होली वाली सेलफी खीच रही थी थोड़े और देर रुप जाती आईशा कितना मज़ा हा रहा है आईशा का सफेद रंग का सूट नजाने अब कितने रंगों का हो गया था उसके दुपट्टे से पानी अब भी टपक रहा था वो दुपट्टे का कोना ने चोड़ते हुए बोली हालत देखिए मेरी अम्मी ने आने दिया वही बहुत है तैंकी सो मच यह मेरी बेस्ट होली थी इतनी काटून लग रही है एक तो सिंगल फोटो बनती है अमन ने हस्ते हुए कहा और आईशा पोस बनाके खड़ी हो गई अचानक पीछे से दो तेजी से आती बाइक्स उसके बिलकुल करीब से निकल गए जब चलानी नहीं आती तो बाइक क्यों लेते हैं यह लोग चाने देना वोली पे यह उर्दंग मचता यह चल पोस दे इतना कहके नूपूर अंदर क्यों चल दी आईशा भी मस्कुराई ही थी कि वो मोटर साइकलें वापस आ गई और इस बार वो केवल करीब से निकली ही नहीं उन बाइक सवारों ने आईशा का दुपट्टा खींच लिया था बाइक चलानी आती है मैंडाओं कहो तो बिठा के लिए चलें चलती बाइक से उस लड़के ने आईशा का गाल थप थपाया आगे से नूपूर और अमन दौरते हुए आ रहे थे कहीं एक फोटो खींचने की आवाज आई उसका दुपट्टा हाथ में बाइक सवार हसते हुए वहाँ से चले गए और नीचे छोड़ गए थे एक बेहत सहमी आईशा को जिसकी हसी को उन्होंने बहुत वक्त के लिए च्छीन लिया था 92.7 बिग एफम पर आप सुन रहे हैं यादों का इडिट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा सीजन फूर कहानिया जिन में आप मिलते हैं खुद से दोस्तों मैं आपको सुना रहा हूँ विमन स्पेशल वीक के लिए लिखी मेरी मंडली की सदस्या वरिशाली जैन की कहानी भीगी चुनरिया इस कहानी में अब तक आपने सुना 21 साल की आईशा रिजवी अपनी सहली नूपूर के यहां खोली खेलने जाती है लोटते वक्त दर्वाजे पे अपने पापा का इंतजार करती आईशा के साथ कुछ मोटर साइकल सवार छेड़ चाड़ करते हैं जिससे वो बुरी तरह डर जाती है क्या होगा इस दर का अंजाम सुनते हैं आगे नूपूर ने आके आईशा का हाथ थाम लिया आईशा तु ठीक है आईशा नूपूर सिसक पड़ी थी आईशा आज तक अम्मी ने भी कभी उस पे हाथ नहीं उठाया था पापा ने तो डांटा तक नहीं था और आज भरी सड़क पे किसी ने यूँ ही उसका दुपटा खिंच लिया था भीगे दुपटे के खिंचने से आईशा की गर्दन पे एक लाल खरोच साफ उभर रही थी आईशा के कापते हाथों को थामे नूपूर उसको अंदर ले जाने लगी तभी वहाँ एक गाड़ी आके रुकी सारी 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 बेटा हम लेट हो गए गाड़ी से उतरते हुए रिजवी साहब बोले आईशा ने उनको देखा तक नहीं वो दोड़ के अपनी अम्मी के गले लग गई अम्मी वो सुबक्ती रही इसके आगे कुछ नहीं कह पाई आईशा फातिमा और रिजवी साहब का दिल बैठ गया त्योहार का लाल रंग चिंता से स्याह हो गया था आशी बिटा धीक मेरी तरफ अम्मी को बता क्या हुआ फातिमा लाग कोशिश करती रही पर आईशा सिर्फ उन से चिपकी रोए जा रही थी नुपर किसी ने कुछ कहा है बिटा कैसे हम तो बस फोटोस कीच रहतें अंकल नुपर ने अटकते रुकते सारी बात बताई फातिमा और रिजवी साहब के होश ओड़ गय थे मासूम से उनकी बच्ची और दहशत का ऐसा वाक्या अखबारों में छपती ऐसी खबरों को दर किनार कर देने वाले रिजवी साहब की अपनी बच्ची आज खबर बन गई थी गाट का है आका इतने लापरवा कैसे होगे तुमाई सोसाइटी वाले रिजवी साहब नूपूर पे ही बरस पड़े रिजवी साहब अभी इस सब का वक्त नहीं है बच्ची को घर ले चलिए नूपूर हम आपके पापा से बात करने आएंगे अम्मी ने घर पे ठंडाई शर्बत की तैयारी करी हुई थी सोचा था शाम को सब खुद की भी सुद नहीं थी सुबकियां थी की रुकती भी नहीं थी फातिमा रोती हुई आईशा को अंदर शांत कराने में लगी हुई थी आशी बस कर बेटा देख अब तो तू हमारे पास है ना गोदी में रखा बेटी का सर और उसकी आँखों से बहते आँसों ने फातिमा को अंदर तक जगजोर दिया था उनकी बेटी का तिवहार सिर्फ इसलिए खराब हुआ क्योंकि वो बेटी है लड़की होना क्या गुना है तिवहार क्या यूं किसी के खुशियां च्छीन के मनाय जाता है खुली तो गुलाल में मिलाके खुशियों को हुआ में बिखेडने का तिवहार है न फिर उसी गुलाल से चहरा ढखके किसी ने क्यों हस्ती खिल खिलाती आईशा को गुमसुम कर दिया था उन्हें अपनी बच्ची की ये मायूसी दूर करनी ही थी रोने के भी अपनी मियाद होती है अम्मी की गोदी में सर रखे आईशा रोते रोते सो गई थी फातिमा बाहर आई तो रिजवी साहब आंगन में कुरसी पे बैठे थे सर पीछे टिकाय हुआ था और आखें बंद थी चाय लेंगे तुम्हें चाय की सूच रही है यहां बच्ची के साथ चाय पी लेजे फिर नूपूर के हाँ चलते है हम बात को यह छोड़ तो नहीं सकते खबरदार जो इस बात का कहीं जिकर भी वा तो जो हुआ जो हुआ बच्ची को समा लिए बस रिजवी साहब आप ऐसा कह रहे है आप? जिन्होंने आईशा को पढ़ दिये पढ़ाई में आगे बढ़ाया आप ऐसी बात कर रहे है अम्मी की आवाज उची हो गई थी रिजवी साहब ने आईशा का फोन आगे कर दिया बच्चे फोटो कीच रहे थे ना ये देखो पूरा वाक्या इसे एक तस्वीर में कैद है क्या चाहती हो? बहार जाने दे इस बेज़ती को फातिमा के सामने धुंदली से एक तस्वीर थी जिसमें उनकी बेटी का दुपट्टा किसी बाइक सवार लड़के के हाथ में था और आईशा जमीन पे गिर रही थी 21 की है आईशा उसके लिए आने वाले रिष्टों से तो मन जान तो नहीं हो ना अभी नहीं तो साल भर में रिष्टा करना है बेटी का इस अब देखने के बाद कौन अपनाएगा फातिमा वहीं आंगन में बैठ गई बच्पन से आईशा को हर चीज की छूट थी आने जाने की, हर त्योहार मनाने की मन चाहा पढ़ने की, मन चाहा गढ़ने की जो फातिमा उसके लिए भी भी बच्ची थी रिजवी सहाब ने अचानक उसको बढ़ा कर दिया था और बड़ी हुई भी तो कैसे वो धीरे से उठी और अंदर कमरे में चली गई आईशा अब भी सो रही थी शाम हो चली थी उन्होंने उठके आंगन की तरफ वाली खिड़की बंद कर दी वो धीरे धीरे उसके सर पे हाथ फेरती अपने ही ख्यालों में गुम थी इतना सब सहने के बाद आईशा सिर्फ इसलिए चुप रहे क्योंकि वो एक लड़की है और वो उसकी माँ उसको इसलिए चुप रहने दे क्योंकि शादी नहीं होगी कैसा समाज आईए कैसा कानून है जहां सहने वाले को सहते ही रहना होता है क्या एक बार की ये चुप आईशा को हमेशा के लिए कमजोर नहीं बना देगी नहीं आईशा तो कमजोर नहीं है तो लड़ेगी वहीं आँखें मूंदे पड़ी आईशा की आँखों से एक आंसु बेह निकला पापा की सारी बातें सुन ली थी उसने अपने अम्मी और पापा के फैसलों के बीच आज पहली बार आईशा खुद को बेहत अकेला महसूस कर रही थी अब तक आईशा को हमेशा फागुन की फुहार ही मिली थी आज पहली बार वो जान पाई थी की होलिका की तपिश कैसी होती होगी उसका मन कुछ वैसा ही जल जो रहा था सीजन फोर कहानिया जिन में आप मिलते हैं खुद से दोस्तों मैं आपको सुना रहा हूँ विमन्स वीक स्पेशल स्टोरी मेरी मंडली की सदस्या वरिशाली जैन की लिखी कहानी भीगी चुनरिया इस कहानी में अब तक आपने सुना अपनी दोस्त नूपुर के हां होली खेलने गई आईशा के साथ कुछ लड़के छेड़ चार करते हैं आईशा के पापा चाहते हैं कि बात आगे न बढ़ाई जाए लेकिन उसकी मम्मी उसको इनसाफ दिलाना चाहती है क्या होगा आईशा का फैसला सुनते हैं आगे होली बीते दो दिन हो चुके थे इतने ही दिन हुए थे आईशा को ठीक से खाए हुए बोले हुए जीए हुए उसे रह रहके कभी गले से खिंचता दुपटा महसूस होता तो कभी गालों पे किसी अंजान का वस पर्ष कभी दूर बाइक पे लहराता उस अंजान के हाथ में अपना दुपटा दिखता था उसकी गर्दन पे उलाल गुसेल निशान उसको हर वक्त याद दिलाता था कि वो इव टीजिंग के शिकार हुई थी और उसने कुछ नहीं किया था अब रोना नहीं आ रहा था घुसा था बहुत सारा घुसा घुटन थी कुछ ना कर पाने की कुछ ना कह पाने की आखिर नूपुर के हाँ जाने की जिद तो उसी ने की थी ना फिर उसकी जिद में पापा की जिद क्यों कम हो नूपुर के घर की बैलकनी में बैठी थी आईशा आज नूपुर ही लेने आई थी अम्मी डरती थी कि कहीं वो ही जगे देख कि आईशा सहम न जाए पर नुपुर भी जिद्धी थी, अपने साथ ही ले गई पूरे घर में दो दिन पहले की होली के कोई निशान नहीं थे किसी ने गुजिया नहीं परोसी, कांजी का पानी नहीं पूछा दोपहर के वक्त अम्मी भी वहां आ गई थी, आंटी ने उसकी पसंद के डाल चावल बनाए थे आईशा तुझे कंप्लेंट करने चाहिए, नुपुर ने बिना किसी लाग लपेट के कहा था और पापा की इज़त का क्या? घर की इज़त बेटियों से होती आईशा, रिजवी साब को मैं समाल लोगी अम्मी ने इतनी शांती से कहा था कि आईशा के अंदर एक तूफान सा उठ गया मैं कुछ ही नहीं जानती उन लड़कों के बारे में अम्मी, क्या रिपोर्ट करूँ? आईशा तेजी से खड़ी हुई तो डाल छलक के उसके कपड़ों पे गिर गई नूपर ने उसको टिशू दिया और अपने छोटे भाई रजट के कमरे में डाल साफ करने भेज दिया उसके जाते ही नूपर ने उसका फोन खोला आपने कहा था ने एक तस्वीर है इसमें आंटी? शायद कुछ सुराग मिल जाए? उधर दाल साफ करने के बाद आईशा ने टिशू डस्बिन में फेंका लेकिन वो बाहर गिर गया आईशा टिशू उठाने को जुकी लेकिन सिंक के नीचे उसको कुछ ऐसा दिखा कि वो खौफ से वहीं जम गई बाहर से आती आवाजें उस तक पहुँची ही नहीं आउंटी दुनला सा एक नंबर है बाइक का नोट करिए फोर सिक्स ने ने फाइव फोर फाइव फोर फाइव सिक्स हाँ फोर फाइव सिक्स टू तस्वीर को जूम करके नंबर बताती नुपुर अचानक शान्त हो गई वो भाग के रजट के कमरे में गई तो आईशा को सिंख के पास हाथ में होली के रंगों में भीगा दुपट्टा लिए बैठा पाया आईशा का अपना दुपट्टा मैं जान गई हूँ कौन थे वो लड़के नुपुर मुझे कंप्लेंट करनी है नुपुर भी उस बाइक का नंबर पहचान गई थी वो बाइक उसके सत्रह साल के भाई रजट की थी 92.7 बिग एफम पर आप सुन रहे हैं यादों का इड़ेट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा सीजन 4 कहानिया जिन में आप मिलते हैं खुद से दोस्तों ये है विमन स्पेशल वीक और मैं आपको सुना रहा हूँ अपनी मंडली की सदस्या व्रिशाली जैन की लिखी कहानी भीगी चुनरिया इस कहानी में अब तक आपने सुना आईशा अपनी सहली नूपुर के हाँ होली खेलने जाती है लेकिन वहाँ उसके साथ कुछ लड़के छेट छाड़ कर देते हैं उसके पिता मामला दबा देना चाहते हैं लेकिन उसकी दोस नूपुर और उसकी अमी आईशा को कम्पलेंट करने का होसला देते हैं आईशा को नूपुर के घर पता चलता है कि वो लड़का नूपुर का छोटा भाई रजत और उसके दोस्त है क्या करेगी आईशा आप सुनते हैं आगे आईशा बिना कुछ बोले अम्मी के साथ सीधे पुली स्टेशन गई और कंप्लेंट दर्च करा दी वो जानती थी कि इसी के साथ उसकी और नूपुर की दोस्ती में भी दरार पड़ गई आईशा घर पहुँची तो एक नया तूफान सामने था रिजवी साहब को नूपुर के पापा से कंप्लेंट के बारे में पता चल गया था उन्होंने तो उसकी पूरी बात भी नहीं सुनी थी मेरा नाम बर्बाद करने में कोई और कसर हो तो वो भी पूरी कर लें आप पापा मना किया था मैंने पापा चला उठे बेटी एक बाप का मान होती है रिजवी साहब आज आपको तैय करना है कि आपका मान बेटी की इज़द के लिए लड़ने में है या उसको मुँ बन करके घर बिठाने में अमी आईशा का हाथ पकड़के अंदर ले गए दर्वाजे पे पहुँची ही थी कि आईशा कमजोर आवाज में बोली पापा आज मेरा आपके नाम का सारा गुरू तूट गया रिजवी साहब वहीं खड़े रह गए आज उन्हें अहसास हुआ था कि उनके घर की आउरतें कितनी फौलादी थी और वो कितने कमजोर कितना अकेला कर दिया था उन्होंने अपनी आशी को पर अब वो अपनी गलती सुधा रहेंगे अपनी बेटी के साथ खड़े होंगे उसकी ताकत बन कर इतनी देर में दर्वाजे की घंटी बजी उनके सामने नूपर के पापा नूपर और उसका भाई रजत थे रिजवी साब यही है आईशा बिटिया का गुनेगार आप जो चाहे सजा दे सकते हैं इसको नूपर के पापा ने रजत को धक्का देते हुए का शोर सुनके आईशा और उसकी अम्मी भी बाहरा गए कोई कुछ कहता इससे पहले आईशा रजत के सामने गई और उसको अपना दुपट्टा देते हुए बोली लो अब इसे उड़ाओ हवा में खड़े क्यों आज बाइक पे लेके नहीं चलोगे अंदर का सारा दर्द आँखों से बह रहा था वो आँखें जो घुस्से से लाल थी वो नहीं रजत ये दुपट्टा उड़ाओ नूपुर के हाथ में उसका अपना दुपट्टा था जिसका कोना नूपुर के आँसों से भीगा हुआ था रजत फपक फपक के रो पड़ा आज वो अपनी बहन के सामने हमेशा के लिए गिर गया था रजत की एक गलती ने आज उसके परिवार को बहुत लंबे वक्त के लिए बिखेर दिया था और आईशा के जहन में कभी न मिटने वाले दाख छोड़ दिये थे रजत माफी मांगना चाहता था पर अब बहुत देर हो चुकी थी उसने पुलिस को अपने सारे दोस्तों के नाम बताए सब को काउंसलिंग करवाने का आदेश हुआ ताकि इस कच्ची उमर में उनका भविश्य ना खराब हो और उसो धर जाए उस साल की होली ने आईशा को जन्दगी के बहुत से रंग एक साथ दिखाए थे उसे डर के स्याह अंधेरे मिले थे तो हिम्मत की सुनहरी किरन भी साथ मिली थी इन्ही रंगों में रंगी एक भीगी चुनरिया ने नूपुर और उसकी दोस्ती को उम्र भर के लिए बांध दिया था रज़त के लिए सलामती की दुआ मांगके आईशा नूपुर को घर ले गई थी बस इतनी सी थी ये कहानी 92.7 बिग एफम पर आप सुन रहे हैं कहानिया जिन में आप मिलते हैं खुद से